नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं pawancomics की एक और मज़ेदार comics ADRISHAY MANAV। प्रोफेसर डैंग और ADRISHAY MANAV, संपादक देवकी नंदन शर्मा, कथानक RAMAN DUTT, कला KISHOR OBEROI। शहर के गहमा गहमी वाले क्षेत्र में स्थित लक्ष्मी नारायण बैंक में शहर के प्रतिष्ठित और धनी मानी व्यक्तियों के खाते थे। करोड़ों रुपयों का लेन देन बैंक में नित्य प्रति होता था। सेठ दरबारी लाल का करोड़ों का बिजनेस था। सूरजपुर में ही नहीं बल्कि देश के अन्य छोटे-छोटे शहरों में भी उनके व्यापार की जड़ें फैली हुई थी। पिछले कुछ महीनों से वह अपना व्यापार विदेशों में भी फैलाने लगे थे। अरबों रुपयों के मालिक और हजारों लोगों के अन्नदाता सेठ दरबारी लाल विचित्र व्यक्तित्व के स्वामी थे। अपने मातहत काम करने वाले कर्मचारियों को वह बराबरी का स्थान और महत्व देना पसंद करते थे। इतने सीधे साधे थे कि कई बार खुद ही अपने केबिन से बाहर आकर अपने लिए पानी का गिलास ले आते थे। एक दिन वह अपनी पर्सनल सेक्रेटरी मिस स्टेला को आवश्यक चिट्ठियां लिखा रहे थे कि अचानक फाइल बंद करते हुए बोले, मिस स्टेला, मैं चिट्ठियां बाद में लिखवाऊंगा, आप मिस्टर वर्मा को यहाँ भेज दें। जी सर, मैं अभी भेजती हूँ। सर, आपने मुझे याद किया? हाँ वर्मा, आज हम बैंक जाएंगे। मैं ड्राइवर से कहकर कार पोर्च तक मंगा लेता हूँ और कर्मचारियों के वेतन की लिस्ट भी ले आओ। सर, मैं कुछ समझा नहीं। कर्मचारियों में बांटे जाने वाली तनख्वाह हम खुद बैंक से निकलवा कर लाएंगे। लेकिन सर, सत्रह लाख पच्चीस हजार आठ सौ पैंतीस रुपये, इतनी बड़ी रकम आप? हम जानते हैं और आज यह रुपया हम खुद निकलवा कर लाएंगे। जैसी आपकी इच्छा सर, मैं गार्ड्स को आपके साथ जाने के निर्देश दे देता हूँ। नहीं नहीं वर्मा, हमारे साथ गार्ड्स नहीं जाएंगे, तुम भी नहीं जाओगे। सर, मैं आपका विरोध नहीं कर सकता, लेकिन सर आजकल शहर में डकैतियाँ बढ़ रही हैं। हम रोज का अखबार पढ़ते हैं और डकैतियों के बारे में सुनते भी हैं। हम कार की तरफ जा रहे हैं, आप चेकबुक लेकर पहुंचिए। सेठ दरबारी लाल केबिन से बाहर निकल गया और पोर्च में खड़ी कार की पिछली सीट पर जाकर बैठ गया। कार का चालक लखनपाल कार की ड्राइविंग सीट पर बैठा था। वर्मा चेकबुक और कर्मचारियों के वेतन की लिस्ट ले आया। सर, चेकबुक और लिस्ट लाओ, हमें दो। सेठ दरबारी लाल ने बैंक से निकाली जाने वाली राशि का चेक काटकर चेकबुक वर्मा को लौटा दी। कार फैक्ट्री के अहाते से बाहर निकलकर सड़क पर आकर दौड़ने लगी। कुछ देर बाद कार लक्ष्मी नारायण बैंक की इमारत के सामने रुक जाती है। बैंक मैनेजर के कक्ष में। आइए सेठ जी, आज आपने कैसे तकलीफ की? आज कर्मचारियों को वेतन बांटने का दिन है ना, यह लीजिए चेक। और बैंक मैनेजर चेक अकाउंटेंट के पास भिजवा देता है। कर्मचारियों का वेतन निकालने के लिए तो मिस्टर वर्मा आते हैं, आज आप? आज हमारी इच्छा हुई, हम आ गए। कुछ देर बाद अकाउंटेंट ने कक्ष में आकर सूचना दी, सर रुपया निकलवा दिया है।
बाहर हमारी कार खड़ी है, उसमें रखवा दीजिए। क्षमा करें सेठ जी, आपके गार्ड्स दिखाई नहीं दे रहे। हम गार्ड्स को साथ नहीं लाए, रुपया जल्दी रखवा दीजिए। बिना गार्ड्स के रुपया ले जाकर आप खतरा मोल ले रहे हैं सेठ जी। आज सात तारीख है, वेतन बांटने का दिन है। डाकू लुटेरे तो इसी ताक में रहते हैं कि सर, मैं आपको बिना गार्ड्स के रुपया ले जाने की सलाह नहीं दूंगा। ऐसी कोई खतरे की बात नहीं है, फिर जिंदगी में रिस्क भी लेना चाहिए। जैसी आपकी इच्छा। बैंक मैनेजर के निर्देश पर बैंक के दो चपरासियों ने रुपयों से भरा ब्रीफ केस सेठ दरबारी लाल की कार की पिछली सीट पर रख दिया। बैंक मैनेजर सेठ दरबारी लाल को विदा करने के लिए कार तक आ गया था कि तभी, सर उधर देखिए। अचानक लोगों में भगदड़ मच गई थी। लोग घबराकर चीखते चिल्लाते दौड़ रहे थे। सड़क के बीचों बीच एक रिवॉल्वर उड़ता हुआ जा रहा था। लोग सड़क के किनारे खड़े उड़ते हुए रिवॉल्वर को देख रहे थे। यह क्या बला है मैनेजर? म- मैं खुद नहीं समझ पा रहा। रिवॉल्वर हवा में तैर रहा था। यह रिवॉल्वर हमारी तरफ ही आ रहा है। मेरी गाड़ी के शीशे बुलेट प्रूफ है। लखन, कार के शीशे चढ़ा दो। ड्राइवर ने शीशे बंद कर दिए। सेठ दरबारी लाल ने द्वार बंद कर लिया। मैनेजर, तुम अंदर जाओ, मैं भी निकल जाता हूँ। तब तक रिवॉल्वर कार के सामने आकर रुक गया। एकाएक रिवॉल्वर अपनी दिशा बदलकर कार के बाएं द्वार के पास आकर रुक गया। एक धमाका हुआ और द्वार का हैंडल टूटकर गिर पड़ा। कार का द्वार खुल गया और रिवॉल्वर सेठ दरबारी लाल की कनपट्टी पर टिक गया। रिवॉल्वर का दबाव सेठ दरबारी लाल की कनपट्टी पर बढ़ता गया। मैनेजर ने दौड़कर बैंक के अंदर जाना चाहा। सहसा रिवॉल्वर का रुख मैनेजर की ओर हो गया। रिवॉल्वर की नली से आग निकली और मैनेजर की टांग पर गोली जा लगी। मैनेजर लड़खड़ा कर गिर पड़ा। मैनेजर की हालत देख सेठ दरबारी लाल डर के मारे थर थर कांपने लगा। सहसा रिवॉल्वर का रुख सेठ दरबारी लाल की कनपट्टी की ओर हो गया। रिवॉल्वर मुझे कार से बाहर आ जाने का संकेत दे रही है। मुझे कार से बाहर निकल जाना चाहिए। सेठ दरबारी लाल कार से बाहर आ गया। चालक भी बाहर आ गया। एकाएक बिना किसी चालक के कार दौड़ने लगी। स्टीयरिंग के पास रिवॉल्वर दिखाई दे रहा था। बैंक के कर्मचारियों ने मैनेजर को उठाकर अस्पताल पहुंचा दिया। किसी कर्मचारी द्वारा पुलिस को फोन करने पर वहां तुरंत ही पुलिस आ पहुंची। कहाँ है वो रिवॉल्वर? रिवॉल्वर सेठ जी की कार के साथ चली गई। सेठ जी की कार बिना ड्राइवर के चलती हुई उस दिशा में गई है। पुलिस इंस्पेक्टर जीप में सवार हो गया और कुछ सिपाहियों के साथ सेठ दरबारी लाल की कार की तलाश में चल पड़ा। आओ मेरे साथ। यमुना नदी के पुल पर खड़ी सेठ दरबारी लाल की कार को देखकर इंस्पेक्टर सुनील ने जीप रोक दी। सेठ दरबारी लाल की कार तो यहाँ खड़ी है। कार में कोई भी नहीं है और रुपयों से भरा ब्रीफकेस भी नहीं है। कार का निरीक्षण करने के बाद इंस्पेक्टर सुनील ने आदेश दिया, राम सिंह और रतन सिंह, तुम दोनों कार की निगरानी करो। जी साहब। इंस्पेक्टर सुनील और सहायक इंस्पेक्टर अश्विनी को जब कोई सूत्र नहीं मिला तो निराश होकर पुलिस स्टेशन लौट आए।
मैंने उड़ने वाली रिवॉल्वर के बारे में पहले कभी नहीं सुना और मैंने बिना चालक के कार चलने की बात सुनी है। जिसने भी यह खेल खेला है, सत्रह लाख रुपयों को लूटने की गरज से खेला है और अपने पीछे कोई सूत्र नहीं छोड़ गया। और अभी सेठ दरबारी लाल के साथ घटी घटना की गुत्थी सुलझ भी नहीं पाई थी कि एक और घटना घट गई। बिना चालक की मोटरसाइकिल? रिवॉल्वर भी मोटरसाइकिल की गति के साथ दौड़ रही है। मुझे तो भूत लीला लगती है। सेठ दरबारी लाल की कार के पास दिखाई दिए रिवॉल्वर और इस रिवॉल्वर में कोई अंतर नहीं है। मैंने आंखों से देखा था। बिना चालक के मोटरसाइकिल कैसे दौड़ सकती है? इस पर जरूर कोई सवार है। इसके सवार ने काले रंग के कपड़े पहने होंगे, इसलिए हम देख नहीं पा रहे। वाह, क्या दलील दी है आपने। सेठ दरबारी लाल की कार के साथ सुबह घटना घटी थी। उस समय भी कार के चालक की सीट पर कोई नहीं था। जरूर किसी की रूह है, किसी ने आत्महत्या की होगी, शांति के लिए उसकी रूह भटक रही है। मियाँ जी ठीक कहते हैं। बिना चालक की मोटरसाइकिल की सूचना पहुंचते ही पुलिस स्टेशन में अफरा तफरी मच गई। इंस्पेक्टर सुशील और अश्विनी कुछ सिपाहियों के साथ रवाना हो गए। मोटरसाइकिल चुन्नी भाई मुन्नी भाई क्लॉथ मिल के दुमंजिले भवन के सामने रुक गई। रिवॉल्वर हवा में तैरता हुआ भवन के अंदर पहुंचकर सोफे पर बैठे चुन्नी भाई की कनपट्टी पर टिक गया। हाय वरी, कोई बचाओ नहीं। सोफे की गद्दी का गिलाफ स्वयं ही उतर गया और सौ रुपयों के नोटों की गड्डियां उछल उछल कर गिलाफ से गिरने लगी। भब भूत, मर गया नी, मैं लुट गया नी, वरी कोई पुलिस को खबर करो नी। रुपयों से भरा गिलाफ और रिवॉल्वर हवा में तैरते हुए बाहर की ओर जाने लगे। चुन्नी भाई की आवाज़ सुनकर कुछ कर्मचारी वहां पहुंचे। उसे पकड़ो नहीं, मैं बर्बाद हो गया, वरी मैं लुट गया नहीं। किसे पकड़े साहब, यहाँ तो कोई नहीं है। कहाँ है भूत? उसी समय पुलिस इंस्पेक्टर सुनील अपने दल बल के साथ वहां पहुंच गया। वरी इंस्पेक्टर, मैं लुट गया नी, वरी मेरा गरक हो गया नी, सात लाख रुपया वो रिवॉल्वर ले गया नी। आपने मोटरसाइकिल का नंबर नोट किया है क्या? वरी कैसे करता नी, मैं तो अंदर था नी। इंस्पेक्टर सुशील बाहर आकर मोटरसाइकिल की तलाश में निकल गया। साथ ही उसने घटना की सूचना वायरलेस द्वारा कंट्रोल को दे दी। Okay, over. पुलिस कंट्रोल ने सूचना मिलते ही शहर में गश्त लगाती पुलिस की टुकड़ियों को मोटरसाइकिल तलाश करने के आदेश दे दिए। एक क्रॉसिंग पर तैनात पुलिस अधिकारी अपनी ओर आती मोटरसाइकिल को देख सतर्क हो गए। गोलियों का मोटरसाइकिल पर कोई प्रभाव नहीं हुआ, बल्कि गोलियां मोटरसाइकिल तक पहुंच ही नहीं पाई। धाएं धाएं, सहसा मोटरसाइकिल उड़ने लगी। कुछ ही क्षणों में मोटरसाइकिल आंखों से ओझल हो गई। मोटरसाइकिल आंखों से ओझल हो गई। उस दिशा में पीछा करो। मोटरसाइकिल की तलाश करता इंस्पेक्टर सुनील यमुना नदी के पुल तक पहुंच गया और सेठ दरबारी लाल की कार भी यहीं मिली थी। ब्रीफकेस की तरह रुपयों से भरा गिलाफ भी गायब है।
इस जगह का जरूर उस अदृश्य शक्ति से कोई संबंध होगा। मोटरसाइकिल को हिरासत में लेकर पुलिस दल वापस लौट गया और अगले दिन पुलिस स्टेशन में एक आदमी टेकचंद पहुंचा। यह मोटरसाइकिल मेरी है। आठ दिन पहले किसी ने इसे मुझसे छीन लिया था। मैंने लालगंज पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट भी दर्ज कराई थी। किसी ने छीन लिया था? मैं कुछ समझा नहीं। हाँ इंस्पेक्टर, मुझे चौराहे पर लाल बत्ती हो जाने के कारण रुकना पड़ा था। अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ कि कोई मेरे पीछे बैठ गया है। मैंने पीछे पलटकर देखा, पीछे कोई बैठा हुआ नहीं था। मैंने इसे अपना वहम समझ लिया, लेकिन अचानक मुझे लगा कि मुझे कोई छू रहा है। मैंने एक बार फिर पलटकर देखा, वहाँ कोई नहीं था। तभी हरी बत्ती हो गई और मैंने मोटरसाइकिल आगे बढ़ा दी। कुछ दूर निकल आने पर मैंने महसूस किया कि कोई नुकीली वस्तु मेरी पीठ में चुभ रही है। मैंने मोटरसाइकिल सड़क के किनारे रोककर जो ही उसे स्टैंड पर खड़ा करना चाहा, मुझे एक जबरदस्त धक्का लगा और मैं कलाबाजियां खाता काफी दूर तक लुढ़क गया। मैं बहुत डर गया था इंस्पेक्टर साहब, मुझमें उठने की हिम्मत नहीं थी। डर के मारे मैं पसीना पसीना हो गया था। मैं आंखें फाड़ फाड़ कर मोटरसाइकिल को देख रहा था। तभी मोटरसाइकिल स्टैंड से उतर गई और और साहब दौड़ने लगी। उस पर कोई चालक नहीं था। मैं इतना डर और सहम गया था कि मेरी चीख निकल गई। मैं भूत भूत चिल्लाता हुआ मोटरसाइकिल की ओर दौड़ने लगा, पर मोटरसाइकिल जल्दी ही मेरी आंखों से ओझल हो गई। मैं दौड़ता हुआ लालगंज पुलिस स्टेशन जा पहुंचा। मैंने जब घटना का विवरण दिया तो सभी पुलिस अफसर मुझ पर हंसने लगे, मुझे पागल कहने लगे, मेरा मजाक उड़ाने लगे। मिस्टर टेकचंद, आप अपनी मोटरसाइकिल ले जा सकते हैं। शुक्रिया इंस्पेक्टर। टेकचंद अपनी मोटरसाइकिल लेकर चला गया। हो न हो यह काम किसी भूत प्रेत का है। हमें किसी तांत्रिक से सलाह लेनी चाहिए। इन दोनों घटनाओं से शहरवासियों के बीच डर और आतंक की लहरें दौड़ने लगी। पूरा शहर भूत प्रेतों की गिरफ्त में आ गया है। यह काम किसी क्रोधी भूत का है। प्रेत का क्रोध ठंडा ना हुआ तो पूरे शहर का विनाश हो जाएगा। किसी भटकती आत्मा का काम होगा। अभी पुलिस इन दोनों घटनाओं को सुलझा भी नहीं पाई थी कि एक और घटना घट गई। जल्दी बैठो राम सिंह। बस अभी बैठता हूँ राधेश्याम। इस वैगन के दरवाजे में क्या गड़बड़ी हो गई है, बार बार खुल जाता है। चालक राधेश्याम ने द्वार बंद करना चाहा। अरे जगदीश, दरवाजा बंद नहीं हो रहा। जल्दी से वैगन भगा कर ले चलो, कहीं रिवॉल्वर वाला भूत आ गया तो। तभी वहां रिवॉल्वर हवा में तैरता दिखाई दिया। जगदीश, कोई दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रहा है। तब तो भूत आ गया समझो। वह भूत सहसा दोनों के सामने रिवॉल्वर झूलने लगी। रिवॉल्वर की नली चालक जगदीश की कनपट्टी पर टिक गई। नहीं नहीं भूत भाई, मुझे मत मारो, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। एकाएक जगदीश घबराकर लुढ़क गया। रिवॉल्वर की नली राधेश्याम की कनपट्टी पर टिकी रही।
भूत महाराज, मैंने जब से होश संभाला है, मैं आपकी कहानियाँ बहुत दिलचस्पी से पढ़ता रहा हूँ। मैं आपकी इज्जत करता हूँ, मैं आपको प्रणाम करता हूँ भूतदेव। सहसा रिवॉल्वर लहराया। राधेश्याम लुढ़क गया। आह, मार डाला। एकाएक वैन चल पड़ी। राम सिंह वैगन को देखता हुआ चिल्लाया और उसके पीछे दौड़ा। रुको राधेश्याम, मैं अभी अंदर नहीं बैठा, रुको भाई। जब वैगन नहीं रुकी तो राम सिंह भागते भागते चालक की खिड़की तक आ गया। चालक की सीट पर किसी को न देख वह ठिठक पड़ा। राधे अपनी सीट पर नहीं है और वैन चल रही है, जरूर अदृश्य प्रेत ने इस पर काबू कर लिया है। जगदीश कहाँ है? मैं सत्तर लाख रुपया नहीं जाने दूंगा, मैं अपनी जान पर खेल जाऊंगा। आज मैं प्रेत से दो दो हाथ कर ही लेता हूँ। मुझे शीशे के पास तैर रही रिवॉल्वर पर काबू पाना चाहिए। राम सिंह द्वार खोल पाने में कामयाब नहीं हुआ। सहसा द्वार खुला और उसके मुंह पर आ लगा। राम सिंह के होठ और नाक से खून निकलने लगा। वह किनारे पर जा गिरा। राम सिंह संभल कर उठा और वैगन की ओर लपका। हा हा हा, क्यों मरना चाहता है? वैन उसे पीछे छोड़कर निकल पड़ती है। वैगन मेरी पकड़ से दूर हो गई है, उसे रोकने के लिए मुझे कुछ करना चाहिए। राम सिंह ने एक टैक्सी रोकी। ब्रदर, उस वैगन का पीछा करना है, बैठो।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।